Assalamu alaikum Pakistaniyo. I hope everyone watching this video is doing great. I hope everyone's family and loved ones are safe and secure. सबसे पहली बात यह है कि ऐसी वीडियो मैं पहली बार बना रही हूँ और कोशिश करूँगी कि अपना पॉइंट ऑफ व्यू समझा सकूँ। Ayesha Akram के वायरल केस में बात करनी ज़रूरी लगी है। मैंने बहुत से लोगों को Pakistan के बारे में बहुत बुरा भला देख रही हूँ और सभी पोस्ट कर रहे हैं, कोई ट्विटर पे, कोई इंस्टाग्राम पे वीडियोस आ रही हैं, सही है, बहुत कुछ हो रहा है। लेकिन सबसे पहली बात जो कि बहुत ही गलत है और एक पाकिस्तानी होते हुए बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हो रही है, वो ये है कि आप Pakistan के बारे में, Pakistan में रहते हुए आप क्यों ऐसे बोल रहे हैं। ठीक है, जो हुआ उसको साइड में करा जाए, गलत हुआ तो ये अब उसमें आयशा की गलती थी या वो 400 जो लोग थे, जो मर्द थे, उनकी गलती थी, उन सबको साइड में करके ये बोलना कि Pakistan ZINDABAD बोल छोड़ के ये बोला जाए कि अब Pakistan से ज़िंदा भागो, सही है। मतलब ये जो हमने मुल्क बनाया है, हमने नहीं बनाया, सबसे पहली बात जिन लोगों ने बनाया, जिनने जो कुर्बानियाँ दी थीं, उसका ये सिला है कि जब भी कुछ ऐसा हो उसमें पूरा को छोड़ के हम Pakistan को लेके बैठ जाएं। देखें, सबसे पहली बात यह है, आप एक आज़ाद कंट्री में रह रहे हैं और फिर ये बोलना आज़ादी कहाँ है, बोलना बहुत आसान होता है। ठीक है, जो हुआ वो गलत हुआ, ठीक है, और ये हर कंट्री में होता है, सही है, ये भी है। लेकिन मैं ये नहीं बोली हो, होता है तो होता रहे, ये भी नहीं है। अब इसको बोला जाए कि ये बोला जाए, देखें बात को समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, सही है। और जो बात हुई है उसके बारे में बात की जाए, उसको घुमा फिरा के आप अपनी कंट्री के बारे में ऐसे बोलें, जब आप खुद ही ऐसे बोलेंगे तो जो जो लोग हैं, अब मैंने सुना है इंडिया में ट्रेंड चल रहा है कि वहाँ तो ऐसे ही लोग हैं, जो लोग हैं जो खुद ही बोलते हैं कि नहीं Pakistan को तो बनना ही नहीं चाहिए था, ये तो ऐसे बन गया, इसकी तो कोई वैल्यू, मतलब खुद ही बोलते हैं इसकी तो एग्जिस्टेंस नहीं रहेगी, बाद में इसकी एग्जिस्टेंस ख़त्म हो जाएगी। जो बोलते हैं आप तो उनको बिल्कुल फेवर कर रहे हैं ना, मतलब आप उनके साइड पे हैं। ठीक है, आप एक कंट्री में रह रहे हैं, सही है, आप रह रहे हैं, आप जो चीज़ आपको मिल जाती है ना, जो नेमत, उसकी कोई कदर नहीं करता। आपको वो नेमत मिल गई है, आपको कदर नहीं। आप कश्मीरियों से पूछें, जो नहीं आज़ाद हैं उनसे पूछें कि आज़ादी क्या है, ठीक है। वहाँ पे भी औरतों पे ये तशद्दुद होता है, या वहाँ पे भी जुल्म होता है, उनको आज़ादी नहीं है, सही है, लेकिन वो फिर भी आज़ाद होने के लिए वहाँ के लोग मर रहे हैं कि नहीं हमें आज़ादी मिल जाए। क्यों मिल जाए? क्योंकि जो आज़ाद नहीं है उनसे पूछें कि वो और कितनी तकलीफ़ में है, वो और कितनी अजियत में है, वो और कितनी परेशानी में है, वो और कितने दुख में है, सही है। आप आप फ़लस्तीन जाके देखें, वो आज़ाद थे, उनसे आज़ादी छीनी जा रही है, उनसे जाके देखें क्या उनके साथ नहीं हो रहा है? उनके साथ हो रहा है। इजरायली फ़ौज उनके साथ कर रही है, उनकी औरतों के साथ कितना गलत कर रही हैं, हैं अल्लाह उन पर अजाब लाए, लेकिन हो रहा है ना। उनसे देखें जाके जिनसे आज़ादी छीनी जा रही है और जो आज़ाद नहीं हो। आप मज़े से आज़ाद हैं, आप अपनी कंट्री में बैठे हुए हैं, आपको बॉर्डर्स में प्रोटेक्ट किया जाता है, कभी कुछ भी हो जाए, कभी कभी इंडिया की तरफ से आता है हमला या कुछ भी होता है तो हम सारी फ़ौजी खड़े हुए होते हैं सब आपको प्रोटेक्ट करने के लिए, सही है। उस पर आप बोलें आपको वोट करने का हक है, आप घूमने फिरने का, आपको सब कुछ, उस पर बोलें Pakistan को ZINDABAD बोलने के बजाय बोला जाए Pakistan से ज़िंदा भागो तो भाग जाओ। No one is stopping you, go away, go right away, but you can't, okay? आप नहीं जा सकते, ठीक है। और देखिए बैठ के बोलना आसान है, आप अमेरिका के रिकॉर्ड्स देखें वहाँ पे क्राइम रेट कितना है, जापान के रिकॉर्ड्स देखें वहाँ पे सुसाइड रेट कितना है। आप आप बैठे हुए हैं ना, देखें हर कंट्री में होता है और ये नहीं बोला जा रहा कि सही होता है, लेकिन बात यह है कि जो केस हुआ है उसके बारे में बात की जाए। आप खुद बैठ के 14 अगस्त में ये हुआ, बहुत गलत हुआ, सही है, 14 अगस्त वाले दिन नहीं होना चाहिए था, लेकिन जो चौदह अगस्त की अजमत है उसको तो साइड में कर लेना। केस पे रह के केस पे बात की जाएगी ना तो इंसाफ भी मिलेगा और इम्पेक्ट भी पड़ेगा। लेकिन आप ख़ुद अपने दुश्मनों को, ख़ुद अपने राइवल्स को आप एक उनको स्टेटमेंट दे रहे हैं, उस स्टेटमेंट को मजबूत कर रहे हैं ये बोल के कि नहीं Pakistan में तो सभी ऐसे हैं। एक और नया चला है, not all man, fine, not all man, नहीं बोलो भैया, क्यों नहीं बोलो? कम ऑन यार, come on people, are you out of your mind? 400 लोगों ने किया, वो 400 लोगों को बहुत अजियतनाक सज़ा दे, अल्लाह अजाब लाए, जिनने उनमें से गलत थे। सबसे पहली बात जिनने उनमें से गलत थे, क्योंकि अब पता चल रहा है उसमें से तो उसके टीम मेंबर्स भी थे, उसमें से वो बच्चा भी था जिसने उसकी मदद की, और बहुत सारे लोग जो पता चल रहा है उनने हेल्प की, उनने, सही है, पॉइंट ऑफ व्यू दें। और हाँ, जिस जो आप सपोर्ट कर रहे हैं ना कि हाँ बोलना नहीं विक्टिम सही है, तो उसका सपोर्ट करें ना। आप क्या सपोर्ट कर रहे हो? आप कुछ सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, आप बस उल्टी सीधी स्टेटमेंट, कभी कुछ बोल रहे हैं, कभी Pakistan को बोल दो, कभी not all man, कोई not all man नहीं बोल सकता, आप सारे मर्द ऐसे ही हैं। Really really are all man equal? I don't think so. जो बेटियों का बाप है क्या आप उसको भी डालना है? बहुत सी बेटियों का बाप सही नहीं है, लेकिन जिन बेटियों का बाप सही है जो उनको भी डालना है आप बीच में। कम ऑन यार, what are you up to, what are you up to, I have no idea. सही है ना, मतलब Pakistan में सारे मर्द बेकार तो सारी औरतें बहुत अच्छी।
सही है। मतलब सोचने वाली बात है ना। देखें, आप चार सौ लोगों पे रहें कि हाँ चार सौ लोगों ने ये किया और जो लड़की थी, जो औरत थी, वो ये थी। अब इसमें से कौन गलत है? उसको इंसाफ कैसे दिखाना है? सही कैसे करना है इस चीज़ को? कैसे प्रोटेक्शन आएगी? हमारे हमारे राइट्स क्या होंगे? सब करें। लेकिन अब अलग चीज़ें करना, अलग हैशटैग्स चलाना, अलग ट्रेंडिंग्स करना I don't think this is worth it and I don't think this will help us this won't help us this would ruin us कोई भी सही नहीं है। मैं ये नहीं बोल रही मैं बहुत परफेक्ट हूँ, मैं बहुत अच्छी बात कर रही हूँ। नहीं। और हो सकता है मेरा पॉइंट ऑफ व्यू जो मैं आगे बोलूँ इस केस के ऊपर, वो आपको समझ में नहीं आए। आप बोले नहीं ये गलत है, सही है गलत है, लेकिन पाकिस्तान को बोलना सबसे गलत बात ये है, आपको अल्लाह ने एक नेमत दी है, आपको अल्लाह ताला ने एक तोहफ़ा दिया है, आपको सबसे पहली बात अल्लाह ने मुसलमान बनाया, ये सबसे बड़ा तोहफ़ा है। इस्लामिक कंट्री में पैदा किया, दूसरा बड़ा तोहफ़ा ये है, क्योंकि जो बेचारे मुसलमान जो आउट ऑफ कंट्रीज़ हैं, जो बेचारे नॉन मुस्लिम कंट्रीज़ में हैं, आप उनसे जाके उनके स्ट्रगल देखें आप, सही है। हमारा स्ट्रगल क्या है? हाँ, हमें कमाना है, हमें खाना है, हमें पढ़ना है। उनका स्ट्रगल तो ये है कि हमें हमें अपना दीन महफूज करना है, हमें ये इतना हो हमारा कि हम दीन की जो हमारे हैं कि हम नमाज़ पढ़ सकें, ये सब कर लें, भले छुप के करें लेकिन कर लें, अल्लाह के वास्ते कोई हमें ये करने दे, ये उनका यार। कम ऑन यार, आप लोग कहाँ जा रहे हैं हम लोग। उसके बाद जो ये केस केस है, अगर इस पर बात की जाए तो आयशा अकरम जो एक टिकटॉकर हैं, एक यूट्यूबर हैं, ठीक है, उस पर कोई कुछ नहीं बोल रहा है। उन्होंने ये चीज़ चुनी, ये प्लेटफॉर्म चुना, ऑफ कोर्स आई मैं भी अब मैं भी यूट्यूब पे वीडियो डाली हूँ, मेरा प्लेटफॉर्म है, सही है। मैं इंस्टाग्राम पे हूँ, मेरा प्लेटफॉर्म है, सही है। और दूसरी बात, कोई भी ये नहीं बोल सकता, देखें बात सही बात है कि वो कोई भी ड्रेसिंग करें, उनका और अल्लाह का मामला है, सही है। वो वीडियोस बना रही हैं, गलत है, इस्लाम में नहीं है, इस्लाम में इस तरह से औरत को, सही है, ठीक है, आप सही बोल रहे हैं, ठीक है, बेसिक में बोल सकते हैं कि हाँ ये गलत है, ठीक है, आपने बोल दिया ना, बस। अब ये बोलना अब इनको ऐसी पनिशमेंट, इनको तो ऐसी सज़ा मिलेगी, इस पर तो ऐसा अजाब आएगा, नहीं, वो अल्लाह का मामला है, सही है, वो अल्लाह ताला। लेकिन जो उस दिन हुआ उसकी अगर बात की जाए तो देखें, उन्होंने पता चला है कि उससे कि उन्होंने एक इनवाइट दिया था, सही है, अपने फैंस को टिकटॉक पे कि मैं इस दिन यहाँ पे मौजूद होंगी और आप लोग आ सकते हैं और मैं सेल्फ़ी हम लोग लेंगे। मतलब उन्होंने इंश्योर इंश्योर किया that we would be taking selfies and मैं सबसे मतलब meet and greet type something, ठीक है।
ये सब हुआ ना, उसके बाद वो उस दिन जो हुआ उस दिन पता नहीं चला हमें, सही है, उस दिन पता नहीं चला। फिर पता चला उनने 14august को एक अच्छी सी पिक्चर्स भी डाली इंस्टाग्राम पे, उसके बाद टिकटॉक्स भी डाली टिकटॉक पे, सही है, वॉट एवर। फिर अचानक से ये वीडियो, वायरल वीडियो हमारे आंखों के सामने आई और जब भी आई तो रोंगटे खड़े हो गए, सही है। जिसने भी पहली बार देखी, अगर उसके दिल में इंसानियत थी तो रोंगटे, जो क्योंकि चीखने की जो आवाज़ थी वो अनबियरेबल थी, वो बिल्कुल अनबियरेबल थी। We were out of our minds and we were like हाँ यहाँ ये गलत हुआ है, और ये अभी भी मैं ये बोलूँगी ये गलत हुआ है, लेकिन उस वक्त तो इस तरह से था कि दिल चाह रहा था कि इन 400 लोगों को इंसान बॉम्ब ब्लास्ट में उड़ा दे या कुछ ऐसा करते। उसके बाद बाद में हल्के हल्के पता चला कि भाई नहीं, ये तो 15august को तो उन्हें कोई भी इसमें इशू नहीं उठाया। उसके बाद वो जो उनकी इंटरव्यू हुआ उसमें उन्हें अपना फेस हाइड नहीं किया, उसमें अपना आईडीज़ बताई उनने, सही है। उसके बाद उनने अगले दिन एक और वीडियो टिकटॉक पे डाल दी कि मैं Pakistan की बेटी आप लोग से नाराज़ हूँ। तो बहन आप Pakistan की बेटी हैं, सही है, तो आप किससे नाराज़ हैं? आप Pakistan से नाराज़ क्यों हैं? आप तो आपने खुद इनवाइट किया था ना, ठीक है, आपने इनविटेशन हैरेसमेंट के लिए नहीं दिया था कि आके मुझे हैरेस करो, ओके, सही है, समझ में। लेकिन आपने ये इनवाइट दिया था ना कि मेरे फैंस आके मिले। अब आपके जिस तरह के फैंस थे वो आके मिले, हाँ, उनमें से जिसने आपके साथ गलत किया आप उनको मुखातिब करो ना, आप क्यों Pakistan का नाम ख़राब कर रही हो? सही है, मैंने इस तरह के ड्रेस नहीं पहना। अब इंटरव्यू में जो उनने बोला मैंने इस तरह का ड्रेस भी नहीं पहना हुआ था, मैं तो सिर्फ वहाँ खड़ी हुई थी। आप खड़ी हुई नहीं थी, आप वहाँ पे ख़ास तौर पे अपने फैंस के साथ मीट करने गई थी। आपने उनको बाकायदा इनवाइट किया, आपने उनको अपनी लोकेशन प्रोवाइड की, ठीक है। वो सिर्फ सारे स्ट्रेंजर्स नहीं थे कि किसी भी औरत पे स्ट्रेंजर्स नहीं थे, वो तो आपके फैंस थे। बहुत सारे लोगों ने तो उसके बाद भी अपनी वीडियोस जो डाली टिकटॉक पे, जो डाली ना उसके बाद, तो आप उनके साथ वीडियो बनाई ना आपने। तो आपका ये स्टेटमेंट और वही Pakistan का नाम लेना, Pakistan Pakistan में आप जो करने गई थी और आपने क्या बोला था, मैं यूट्यूब चैनल के साथ अपने रिपोर्टर, अपने अपने कैमरामैन के साथ थी, और आप पहले तो इस तरह से लग रहा था कि जैसे कि कोई आप कोई कोई रिपोर्टर है, कोई न्यूज़ चैनल की रिपोर्टर है, आप कवरेज करने गई थी, आपके साथ ऐसे हो गया। आप एटलीस्ट रियल बात तो बताओ बैठ के भाई कि आप गई तो आपने, हाँ मैंने इनवाइट किया था, आप एक्सेप्ट करती ना, आप आपके अंदर गट्स होने चाहिए ना, आप गलत मैनिपुलेट कर रही हो आप बात को, सही है। उसमें से आपने क्या कंक्लूजन सबने निकाला कि Pakistan के सारे मर्द ऐसे ही, Pakistan ऐसे ही, Pakistan में तो रहना अजाब है, Pakistan में तो घूमना अजाब है, Pakistan में तो कोई फ्रीडम नहीं है, Pakistan में तो सब इनसिक्योर हैं, Pakistan में तो कोई सेफ्टी नहीं है। कम ऑन यार, what is this nonsense?
आप अपना पूरा बताती कि देखें मैंने हाँ मैंने इनवाइट किया था, मैंने बोला था सेल्फी, मेरे फैंस आए, बहुत सारे उन्हें सेल्फी ली, लेकिन मेरे साथ उस वक्त ये हो गया, सिंपल बात ख़त्म। उसके बाद जो रिएक्शन बनता वो आपके सपोर्ट में होता और उससे कुछ फ़र्क पड़ता, उससे कोई फ़ायदा होता। आपका भी मजाक इसलिए बना क्योंकि उसके बाद आपका जो ट्रुथ था ना वो सामने आया कि नहीं इसने तो मैनिपुलेट किया, ये तो वहाँ गई थी, सही है, इसने तो इनवाइट किया था, ये तो गई इस वजह से थी कि वो फ़ैन से, मतलब आपने मैनिपुलेट किया। आप वहाँ पे गई एक सेलिब्रिटी बन के, देखा जा रहा है कि आप आ रही हो चल के, लोग सेल्फियाँ ले रहे हैं, लोग पिक्चर, आप एक सेलिब्रिटी बन के गई ना, इसका ये मतलब तो नहीं है आप Pakistan का नाम ख़राब करोगे। आपने खुद ही वहाँ पे आपने फैंस को अपने बुलाया, बहुत ही गलत बात है ये। और मेरी वीडियो से, मेरी वीडियो ना Ayesha Akram के केस के बिल्कुल मैं क्या मैं बोलूँ वो सही है वो नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से गलत वही लोग हैं जिन्होंने हैरेस किया वहाँ पे, सही है। लेकिन लेकिन बात में यही होती है कि गलती नहीं है, Ayesha Akram की गलती नहीं है, लेकिन उनको सच बताना चाहिए, उन्हें मैनिपुलेट नहीं करना चाहिए था, उन्हें उसी दिन आवाज़ उठानी चाहिए थी, सही है, उन्हें उसी दिन करना चाहिए था। और फिर लोग बोल रहे हैं कि गम नहीं है शक्ल पे और आप अभी भी वीडियोस डाली हैं, और आखिरकार उनको फेम तो मिल ही गया, उनके इंस्टाग्राम पे भी उनके फॉलोअर्स बढ़ गए, उनके टिकटॉक पे भी उनके फॉलोअर्स बढ़ गए। और पॉइंट जो ये लोग बोल रहे हैं कि भाई फेम मिल गया, तो ये बात भी गलत नहीं है। मैं तो बोलती हूँ, मैं यही देखती हूँ कि ये बात भी गलत नहीं है। अगर 14august को ये आपके साथ हुआ था, आप उसी वक्त एफ आई कर, एफ आई आर कटवाने क्यों नहीं गई? ठीक है, आपके लोगों ने पुलिस को इन्फॉर्म किया था, पुलिस को बुलाया, पुलिस उस वक्त नहीं आई, ठीक है। और दूसरी बात ये है कि देखें आपके इतने सारे लोग, आपके मेंबर्स भी साथ में थे यार, उनको उनको देखना चाहिए था, उनको कैप्चर, उनको और लोगों को फ़ोन करना चाहिए था, किसी को हेल्प के लिए बुलाना चाहिए था, कुछ तो कुछ तो करना चाहिए था। और चलें सही है, ऐसे वक्त में नहीं समझ में आता, ये बात भी सही है, ऐसे वक्त में नहीं समझ में आया तो सब सही है, लेकिन आपको एटलीस्ट उसी दिन जाके एफ आई आर कटवाते या उसके अगले दिन जाके एफ आई आर कटवाते या कोई कोई आ, लेते, सही है, या फिर अपने अपने आपके पास तो आप लोग तो इन्फ्लुएंशियल लोग हैं, आपको अपने पेज पे डालना चाहिए था, आपको अपने प्लेटफॉर्म्स पे डालना चाहिए था कि देखें ये हुआ हमारे साथ, हम हमें इंसाफ चाहिए। अगर देखें लोग बोल रहे हैं उनका पॉइंट ऑफ व्यू है और थोड़ा सा पॉइंट ऑफ व्यू सही भी है कि अगर फेम के लिए किया, लेकिन बात यही है कि उनमें से जो भी गलत लोग थे उनको तो ज़रूर पकड़ाना चाहिए, उनको पकड़वाना चाहिए भी, क्योंकि इन्होंने बोला कि मुझे चेहरे भी पहचाने जा सकते हैं, तो प्लीज़ ये पहचाने और पकड़वाएं उन ख़राब लोगों को, क्योंकि वो अल्लाह ना करे किसी और के साथ भी गलत कर सकते हैं।
लेकिन Pakistan के नाम ख़राब करना और उसको मैनिपुलेट करना और उस पर डालना सब कुछ कि Pakistan ऐसा, Pakistan वैसा, ये बहुत ही गलत है और ये बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं है। जो गलत लोग हैं, जो गलत कर रहे हैं, उनको उनको, उनके अंजाम तक पहुंचा दिया जाए, साफ़ कर दिया जाए Pakistan को। अच्छे लोगों को छोड़ के जो गलत लोग हैं, जो गलत सामने आए जा रहे हैं, उनको साफ़ कर दिया जाए। इसलिए Pakistan बना था कि इंसाफ मिले। बात यहीं पे ख़त्म होती है। I hope आपको वीडियो समझ में आई हो। I hope मैं अपनी बात करने में कामयाब हुई हूँ समझाने में, क्योंकि मैंने पहली बार ऐसे ट्राई किया है। मुझे नहीं पता मेरा पॉइंट ऑफ व्यू किसी को समझ में आया, but I feel so so much calm और मुझे कितना अच्छा लग रहा है अपनी बात कह के, क्योंकि मुझे समझ में नहीं आ रहा था मैं कहाँ कहूँ, कहाँ बताऊँ, मैं किस तरह से लोगों को ये बोलने से रोकूँ कि पा, Pakistan के बारे में प्लीज़ ऐसा नहीं बोलें। सही है Pakistan के बारे में। और देखें हमारे इस्लाम में हर चीज़ जो भी गलत हो रही है उसकी क्या पनिशमेंट होनी चाहिए, क्या उसकी सज़ा होनी चाहिए, किस तरह होनी चाहिए, सब कुछ है अगर देखा जाए। उसके ऊपर क्यों नहीं चलते हम, मुझे ये समझ में नहीं आता। उसके ऊपर चलें, इंसाफ हासिल करें, इंसाफ लोगों को।
बस यही दुआ है कि Pakistan ZINDABAD था, Pakistan ZINDABAD है और Pakistan ZINDABAD रहे, आमीन। या अल्लाह हम सबको अपने हिफ्ज़ में रखें। या अल्लाह ताला जिनके साथ जुल्म हुआ है उनको इंसाफ दिलाएं और अल्लाह ताला ये जो दरिंदे हैं हमारे बीच इनसे हम सबको महफूज रखें। या अल्लाह ताला हमारे मुसलमान कौम पे जितनी भी परेशानियाँ हैं, जितनी भी तकलीफ़ें उनको ख़त्म करें, हमारा साथ दें और अल्लाह ताला सबको इंसाफ मिले। और बस यही है। शुक्रिया बहुत बहुत। Pakistan ZINDABad.